Hello everyone, I hope you all are very well. I am MAYANK AGRAWAL. आज हम इस वीडियो में द हिंदू न्यूज़पेपर का एनालिसिस करेंगे, साथ ही साथ जो एडिटोरियल्स हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ जो है, जो यूनाइटेड किंगडम है उन्होंने ऑक्सफोर्ड जो वैक्सीन है उसको अप्रूव कर दिया है। और इसमें इम्पॉर्टेंट न्यूज़ इसलिए है बिकॉज जो ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनेका की जो वैक्सीन है उसको सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो है वो भी इंडिया में प्रिपेयर कर रहा है। तो अगर यूके ने उसको अप्रूव कर दिया है तो उसके बाद इंडियन रेगुलेटर जो ड्रग को रेगुलेट करते हैं उनको पर्टिकुलरली नोट देते हैं, अपनी परमिशन देते हैं यूज़ के लिए, उन उनके पास अब एक ऑप्शन हो सकता है कि अगर यूके ने उसको अप्रूव कर दिया है तो वो अपने जो भी प्रोसेस है उसको फास्टन कर दें, जिससे कि जल्दी से जल्दी अप्रूवल मिल सके। अब यहाँ पे जो इंडिया इंडिया के जो रेगुलेटर हैं उन्होंने उनके लिए जो एप्लीकेशन प्रोवाइड की है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने, जो कि इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन है। अब ये इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन क्या प्रोसेस होती है? ये कुछ इस तरह की प्रोसेस होती है जिसमें कि वैक्सीन की पर्टिकुलरली लॉन्ग टर्म एफिकेसी को जाने बिना उसको जो है वो इमरजेंसी यूज़ के लिए जो 18 ईयर्स से अबव एज के जो एडल्ट्स हैं उनको इनोक्यूलेट करने की परमिशन दे दी जाती है। अब दूसरी बात हेल्थ मिनिस्ट्री की की जाए तो हेल्थ मिनिस्ट्री की जो एक्सपर्ट कमेटी होती है जो कि director direct drug controller general of India, वो भी डाटा को एनालाइज कर रहे हैं। अब यहाँ पे दो कंपनी हैं जिन्होंने अपनी जो है और भी नोड हेल्थ मिनिस्ट्री से मांगा है अपनी वैक्सीन को जो इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन के लिए, जो कि भारत बायोटेक कंपनी है जो कि अपनी कोवैक्सीन जो है वो टेस्ट कर रही है, और दूसरा जो फाइज़र कंपनी है वो एमआरएनए वैक्सीन जो है वो टेस्ट कर रही है। अब बात की जाए कि आखिर ये ये जो वैक्सीन है इसमें आखिर क्या बेनिफिट है, तो मेन बेनिफिट ये है कि जो फाइज़र वैक्सीन है उसको माइनस सेवनटीन से माइनस एटी डिग्री सेल्सियस का जो टेम्परेचर है उसकी रिक्वायरमेंट होती है स्टोरेज के लिए, जो कि देखा जाए तो अवेलेबल करा पाना काफ़ी मुश्किल है रूरल एरियाज़ में। बट यहाँ पे जो ऑक्सफोर्ड की जो वैक्सीन है उसको टू से एट डिग्री सेल्सियस जो है वो टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट है। ऐसा जो है वो आर्टिफिशियली क्रिएट किया जा सकता है रूरल एरियाज़ में बहुत ही इजीली, तो इससे जो है वैक्सीन का इनोकुलेशन काफ़ी ईजी हो जाएगा। दूसरा एफिकेसी की बात की जाए तो वैक्सीन जो है वो 62 परसेंट पर्सन को जो है वो प्रोटेक्ट कर रही है, जिनको दोनों डोजेस दिए गए हैं और 90 परसेंट प्रोटेक्ट कर रही है जिनको एक या एक से ज़्यादा जो डोज हैं वो प्रोवाइड किए गए हैं। अब यहाँ पे सेकंड जो बात है वो फार्मर और सेंटर के बीच में जो एक डेडलॉक है वो चल रहा था, तो उसके बाद जो है वो बातचीत स्टार्ट हुई, लेकिन फिर भी एक तरह से जो है वो डेडलॉक अभी भी है। जो प्रोटेस्टिंग फार्मर्स हैं उनकी जो थ्री फार्म बिल जो गवर्नमेंट ने लॉन्च किए थे उनके ऊपर उनका जो है एजिटेशन है। एक जो है वो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के ऊपर है, एक बिल जो है वो ट्रेड एंड फैसिलिटेशन के ऊपर है, एक बिल जो है वो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स जो है उनके प्रमोशन के लिए है। बट यहाँ पे जो फार्मर्स हैं उनकी ऑल टुगेदर कुछ इसमें डिफरेंट डिमांड्स हैं, जैसे कि जो स्टेबल बर्निंग है वो, वो एक तरह से क्रिम क्रिमिनल वर्क है, तो उसको डिक्रिमिनलाइज किया जाए, ऐसा उनका कहना है। और दूसरा जो पावर सेक्टर में उनको सब्सिडीज़ प्रोवाइड की जाती हैं फार्मर्स को, वो सब्सिडीज़ एक तरह से कंटिन्यू रहनी चाहिए, ये उनका इशू है। और दूसरा कुछ ऐसे इशू हैं जिनमें अभी भी डेडलॉक जो है वो कंटिन्यू है। उनमें से जो सबसे बड़ा डिमांड है उनकी वो है कि जो भी थ्री फार्म लॉज हैं उनको रिपील किया जाए, उनको ऑल टुगेदर हटा दिया जाए। और दूसरा एक ऐसा एक्ट लेके आया जाए जिसमें कि गारंटी दी जाए एमएसपी की। अब यहाँ पे बात आती है एमएसपी की, तो एमएसपी आखिर कौन डिसाइड करता है, क्या कोई कमेटी है, कब से इंडिया में एमएसपी प्रेवलेंट है और गवर्नमेंट कितनी क्रॉप्स के लिए जो है वो एमएसपी प्रोवाइड करती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है वो प्रोवाइड करती है। एक बार देख लेते हैं नोट्स के साथ कि जो गवर्नमेंट है वो कितनी आ, कैसे एमएसपी को जो है वो डिसाइड करती है। तो जो commission for agricultural cost and prices, ये एक कमीशन क्रिएट किया जाता है। इस टॉपिक को आप जी एस थ्री इकोनॉमिक्स से भी रिलेट कर सकते हैं, साथ में प्रीलिम्स के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही। जो commission for agricultural cost and price है वो एक मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर का एक अटैच्ड ऑफिस है। तो ये जो है वो सिंस 1985 से अपना जो है वो प्रोडिक्शन देती है प्राइजेस के लिए। अब यहाँ पे जो अर्लियर इसका नेम था वो एग्रीकल्चर प्राइस कमीशन था, वो एक तरह से इसका काम है कि वो रिकमेंड करती है कि क्या मिनिमम सपोर्ट प्राइस होना चाहिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट फार्मर्स को प्रोवाइड करे, जिससे कि वो मॉडर्न टेक्नोलॉजी को जो है अडॉप्ट करें, प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ करें और जो ओवरऑल गेन प्रोडक्शन है वो जैसे जैसे डिमांड बढ़ रही है, पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो उससे जो डिमांड बढ़ने वाली है उसकी पूर्ति की जा सके। अब एमएसपी जो है वो ज़्यादातर क्रॉप्स के लिए गवर्नमेंट खुद फिक्स करती है हर साल, जो कि रिकमेंडेशन होती हैं सी ए एस पी की सी ए सी पी की। अब यहाँ पे बात की जाए सी ए सी पी जो है वो 23 कमोडिटीज़ के लिए जो एम एस पी है उनको रिकमेंड करता है। तो उसमें जो सबसे पहली चीज़ है वो है सेवन जो सीरियल्स हैं, जैसे कि जो पैडी है मतलब राइस है, वीट है, मेज़ है, सोरगम है, पर्ल मिलेट है, बार्ले है एंड रागी। उसमें फाइव पल्सेस होती हैं, सेवन ऑयल सीड होते हैं और फोर जो कमर्शियल क्रॉप होते हैं, कोपरा और शुगर केन, कॉटन और रॉ जूट। इन सारी चीज़ों की जो प्राइजेज़ हैं वो डिसाइड की जाती हैं। उसके बाद जो है वो पर्टिकुलरली फार्मर्स को ये सारी जो एमएसपी है वो सेंट्रल गवर्नमेंट अनाउंस करती है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट बात की जाए कि India UK flights to remain suspended till January of seven. पहले गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कि जो कोरोना वायरस का जो न्यू स्ट्रेन है जो यूके में पाया गया, जो कि 501 के उसको बोला जाता है एच फाइव हंड्रेड वन के, ये एक तरह का जो नया स्ट्रेन है कोरोना वायरस का वो यूके में पाया गया था। तो गवर्नमेंट ने एक पर्टिकुलर मेज़र लेते हुए वहाँ से आने वाली जो भी फ़्लाइट्स हैं उसको सस्पेंड कर दिया था थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर तक, बट बाद में उसको और भी एक्सटेंड कर दिया। अब ये काम जो है वो director general of civil aviation के अंडर आता है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंडर वर्क करते हैं। अब बात की जाए दूसरा जो फोर्टीन जो है ज़्यादा फोर्टीन और जो पर्सन है वो पॉजिटिव हुए हैं कोरोना वायरस का जो न्यू वेरिएंट है जो कि यूके से आया है। अब यहाँ पे ये जो वेरिएशन है वो एक तरह से वेरिएंट है, वो एक सुपर स्प्रेडर है, मतलब वो जल्दी जल्दी लोगों को जो है वो इन्फेक्ट करता है। अब यहाँ पे बात की जाए कि आखिर ये जो वेरिएंट है इसको टेस्ट कहाँ किया जा रहा है और इंडिया में ऐसी आ, कोई फैसिलिटी है जहाँ पे जो वायरस है उसके जीनोम को रीड किया जा सके, उसके जीनोम की sequencing की जा सके। तो यहाँ पे सिक्स केस रिपोर्ट किए गए ट्यूसडे को, जिसमें कि थ्री जो हैं वो निमहांस बेंगलुरु और जो दो हैं वो सी सी एम बी हैदराबाद और वन जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी है पुणे में, और उसमें से 107 सैंपल्स को टेस्ट किया गया था। अब यहाँ पे गवर्नमेंट ने जो है वो I N S A C O G, Indian S A R S C O V genome consortium बनाया है, जिसमें कि जो भी वायरस है उसके जो स्ट्रेन है उस उस स्ट्रेन में अगर कोई म्यूटेशन आया है, कोई चेंज आया है तो उसकी स्टडी की जाए, जिससे कि अगर कुछ भी चेंज आया है वायरस में तो उससे लोगों को अवेयर किया जा सके। अब इंडिया में सिर्फ जो है वो टेन लैब ही इस बात को टेस्ट कर रही हैं। मतलब इंडिया ने अभी लगभग बहुत ही कम ऐसे लगभग सिक्स थाउजेंड से सेवन थाउजेंड तक ही वायरस के जो स्ट्रेन हैं उनकी जीनोम sequencing की है। लेकिन जो यूके है उधर पे इंडिया से जो है वन फोर्थ ही वायरस के केसेस हैं, लेकिन उन्होंने जो है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा जो है वो वायरस के स्ट्रेन की जीनोम sequencing की है, तो वो काफ़ी आगे हैं। इंडिया को जो है वो अपनी जीनोम sequencing की फैसिलिटी को इंक्रीज़ करना चाहिए, जिससे कि अगर कोई भी वायरस में म्यूटेशन आता है तो उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो सबसे पहले रेगुलेटर्स तक पहुँच सके और वो कोई डिसीज़न जो है वो ले सके। अब यहाँ पे दूसरा बात की जाए तो कोई भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ इस पर्टिकुलर सेकेंड पेज जो सिटी पेज है, अब यहाँ पे न्यू ईयर प्लान है कि न्यू ईयर में अगर कोई पर्सन जो है वो ड्रिंक एंड ड्राइव कर रहा है रात को आठ बजे के बाद, तो उसका टेस्ट करने के लिए एल्कोमीटर यूज़ नहीं किया जाएगा, बल्कि जो है वो उसका ब्लड टेस्ट लिया जाएगा और ब्लड में जो है वो अल्कोहल की जो है वो प्रेजेंस को चेक किया जाएगा। अब नेक्स्ट है, काफ़ी इम्पोर्टेंट ये आर्टिकल है, इसमें बात की गई है कि जो फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी है उसको इंडिया में काफ़ी हद तक जो है वो यूज़ किया जा रहा है और इसके लिए गवर्नमेंट के पास कोई भी रेगुलेटरी फ्रेमवर्क नहीं है या कोई भी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर नहीं है या इसको किस लॉ से जो है वो पर्टिकुलरली लेके आए हैं गवर्नमेंट, इसको किस तरह से इसके जो है वो टेंडर पास किए गए हैं, इसमें लोगों की जो राइट टू प्राइवेसी है आर्टिकल 19 के अंडर उसको भी हार्म किया जा रहा है। बिकॉज़ अगर कोई पर्सन है वो अगर प्रोटेस्ट कर रहा है तो उसके बेसिस पे गवर्नमेंट जो है बाद में उसके कोई रिपरकशन हो सकते हैं, वो पर्सन को आइडेंटिफाई करके गवर्नमेंट उसको किसी भी तरह से जो है वो परेशान कर सकती है, जिससे कि एक इंडिविजुअल हमेशा ही इस परेशानी में रहेगा कि आने वाले टाइम में गवर्नमेंट उसको किसी भी तरह से परेशान कर सकती है। अब दूसरी बात की जाए कि ये जो सिस्टम है वो मेनली जो दिल्ली हाई कोर्ट है उन्होंने अपना परमिशन दिया था कि जो मिसिंग चिल्ड्रंस होते हैं, मिसिंग चिल्ड्रन जो होते हैं उन चिल्ड्रन को जो है वो फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी की हेल्प से जो है वो पता लगाया जा सकता है कि आखिर उनके जो पेरेंट्स हैं वो कहाँ पे हैं, या जो पेरेंट्स ने पहले से ही जो डाटा प्रोवाइड किया है चिल्ड्रन का उन उनसे ये बात पता लगाई जा सकती है कि वो कहाँ पे है। लेकिन जो रेगुलेटरी एजेंसी हैं और जो पुलिस डिपार्टमेंट है, उन्होंने इस चीज़ को जो है वो एक गलत वे में इस प्रीटेक्स्ट पे यूज़ कर लिया कि दिल्ली हाई कोर्ट ने उनको परमिशन दी है। जो दिल्ली हाई कोर्ट है उन्होंने परमिशन प्रोवाइड की है पर्टिकुलरली चिल मिसिंग चिल्ड्रंस के बारे में पता लगाने के लिए। अब यहाँ पे करंटली जो है वो 16 डिफरेंट फेशियल रिकॉग्निशन जो है वो ट्रैफिकिंग सिस्टम है और जो वेरियस सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट यूज़ कर रही है इंडिया में सर्वेलेंस के लिए, सिक्योरिटी के लिए और ऑथेंटिकेशन ऑफ आइडेंटिटी। अब यहाँ पे दूसरी तरफ बात की जाए, दूसरे जो 17 हैं वो आगे प्रोसेस में हैं, उनको भी गवर्नमेंट जो है आने वाले टाइम में इम्प्लीमेंट करेगी। अब यहाँ पे जो फेशियल रिकॉग्निशन ट्रैकिंग सिस्टम है वो एक तरह से रैपिड डिप्लॉयमेंट हो रहा है उसका, मल्टीपल गवर्नमेंट उसको कर रही हैं अलग-अलग डिपार्टमेंट में, लेकिन इसको जो है वो मैनेज करने के लिए कोई भी स्पेसिफिक लॉ नहीं है, गाइडलाइन नहीं है इसको रेगुलेट करने के लिए। अब ये जो टेक्नोलॉजी है इससे लोगों के जो इंडिविजुअल राइट्स हैं, अब यहाँ पे जो लीगल एक्सपर्ट हैं वो कहते हैं कि ये जो है वो एक बहुत बड़ी थ्रेट है फंडामेंटल राइट टू प्राइवेसी और freedom of speech and expression. अब यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट का जो केस है उसकी बात की जा रही है, justice K S Puttaswamy versus union of India. इधर पे इस केस में जो है वो आर्टिकल जो 19 है उसमें उसके अंडर बात की गई थी कि जो प्राइवेसी है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, वो एक तरह से जो है वो फंडामेंटल राइट है। अब यहाँ पे आगे बात की जा रही है कि पर्टिकुलरली ये जो सिस्टम है उसमें जो एनसीआरबी है, नेशनल होम मिनिस्ट्री के अंडर जो आता है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो, यहाँ पे जो बहुत सारे जो स्टेट्स हैं, जून में एक गाइडलाइन इशू हुई थी कि सारे जो पुलिस स्टेशंस हैं वहाँ पे जो है फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी को जो है वो यूज़ किया जाना है। अब यहाँ पे बात की जा रही है जो ये फेशियल रिकॉग्निशन सिस्टम है उसको कैबिनेट नोट जो है वो 2009 में जो, लेकिन कैबिनेट नोट जो है वो एक कोई लीगल सब्सटेंस नहीं है, वो सिर्फ एक प्रोसीजरल नोट है। तो यहाँ पे एक तरह से इसकी जो है वो वैलिडिटी के बारे में नहीं बताया जा सकता कि ये कोई लीगली एक वैलिड सिस्टम है जिसको यूज़ किया जा सकता है। अब यहाँ पे दूसरी दूसरा आर्टिकल है उसकी बात करें नेक्स्ट पेज पे, AQI expected to be deteriorate to very poor category today. जो सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है वो एक तरह से डिसाइड करता है कि कलर कोडिंग के बेसिस पे कि किस तरह का जो एयर क्वालिटी है वो दिल्ली या उसके आसपास के रीजन में है।
अब नेक्स्ट यहाँ पे आ, बात की जाए नॉर्थ एंड ईस्ट, यहाँ से कोई भी इम्पोर्टेंट जो है वो आर्टिकल नहीं है जिसको हम डिस्कस करें। नेक्स्ट बात की जाए तो यहाँ पे कुछ एडिटोरियल्स हैं पेज सिक्स पे, जिसमें कि सबसे पहला जो आर्टिकल है वो बात कर रहा है इंडिया नेपाल रिलेशन के बीच में, जहाँ पे इंडिया ने अभी जो नेपाल में पॉलिटिकल टर्मोइल चल रहा है वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने जो है वो असेंबली को, वहाँ की जो नेशनल असेंबली है, जो पार्लियामेंट है, उसको डिज़ोल्व कर आ, कर दिया। उसके ऊपर इंडिया ने अपना कोई भी जो है वो कमेंट नहीं किया, तो ये आर्टिकल उस पर बात कर रहा है। दूसरा ये वाला जो आर्टिकल है इसमें बात की गई है कि आखिर वीट पे गवर्नमेंट की, वीट और राइस पे गवर्नमेंट की क्या-क्या पॉलिसीज़ हैं, गवर्नमेंट किस तरह से जो है वो फार्मर्स को, इंडियन फार्मर्स को सब्सिडी प्रोवाइड करती है, और इसमें कुछ कंपैरिजन दिया गया है जो कि अदर कंट्रीज़ जैसे कि जो यूरोपियन यूनियन का ग्रुप है और साथ में जो यूएसए है वो किस तरह से फार्मर्स को सब्सिडी प्रोवाइड करती हैं। अब ये जो थर्ड आर्टिकल है इसमें बात की गई है कि किस तरह से जो 2020 का ईयर रहा उसमें कौन-कौन सी जो है वो प्रॉब्लम्स आई और 2021 के लिए राइटर होपफुल है कि it will be a good year जो आ रहा है कमिंग ईयर। अब ये जो नेक्स्ट आर्टिकल है इस आर्टिकल में बात की गई है जो पर्टिकुलरली कोविड नाइन्टीन के जो वायरस है उसका जो स्ट्रेन है वो धीरे-धीरे जो है वो म्यूटेट होता जा रहा है, बट इंडियन जो गवर्नमेंट की फैसिलिटी है उसमें सिर्फ उन्होंने कुछ ही जो वायरस है उनकी जीनोम, जीनोम sequencing की गई है, लेकिन इन कंपैरिजन अदर कंट्रीज़ जो हैं जैसे यूके है वहाँ पे बहुत ज़्यादा जो वायरस के केसेस हैं उन पर्टिकुलर केसेस में जो वायरस का स्ट्रेन है उसकी जीनोम sequencing की गई है। तो इंडिया इधर पे जो है वो लेक कर लैकिंग है इंडिया की, अगर उसको इंक्रीज़ कर दिया जाता है तो हो सकता है जो वायरस के न्यू स्ट्रेन्स हैं उनके बारे में बहुत पहले ही इंडिया को पता चल सके। अब जो ये आज, आज का जो कैरिकेचर है यहाँ पे बात की गई है कि जो रजनीकांत हैं उन्होंने पर्टिकुलरली पहले एक बे लिया था दिसंबर में लास्ट ईयर कि वो जो असेंबली इलेक्शन है उससे पहले अपनी जो है वो पार्टी को लॉन्च करेंगे जो कि तमिलनाडु में होने वाले असेंबली इलेक्शन में फ़ाइट करेगी। बट उन्होंने इस तरह से एक लंबा सा जो यू टर्न तो नहीं बोलेंगे इसको, लंबा सा टर्न लेते हुए वापस उन्होंने रूट ले लिया कि जो कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन है साथ में जो है उनका किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है, तो उसके बेसिस पे हेल्थ क्राइसिस को लेके उन्होंने पार्टी बनाने से या पॉलिटिक्स में जो है वो आने से, डेब्यू करने से एक तरह से मना कर दिया।
अब जो ये नेक्स्ट आर्टिकल है इसमें जो है वो बात की जा रही है कि आंध्र प्रदेश का जो दिशा बिल है 2019 उसके ऊपर बात की जा रही है। अब आज का जो डाटा पॉइंट है इसमें जो है वो confidence in the economy continued to remain low among the consumer in November. अब यहाँ पे जो है वो बताया जा रहा है कि जॉब रिकवरी कैसी है और एम्प्लॉयमेंट का जो प्लेट्यू है वो किस तरह से है। और दूसरी तरफ बात की जाए कि आ, कितना जो इनकम है वो हर एक पर्सन की है, home maker, retired pensioner, daily worker, ये आप देख सकते हैं। अब सबसे फर्स्ट जो आर्टिकल है इसमें बात की जा रही है हिमालयन मैन्यूवर्स। तो इंडिया जो है वो हिमालयन नेशन जो नेपाल है उसमें इंडिया का क्या इफ़ेक्ट है उसके ऊपर ये आर्टिकल बात करता है। तो इंडिया ने एक तरह से India did well not to meddle in the political crisis unfolding in Nepal. जो नेपाल में अभी पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहा है उसमें इंडिया ने किसी भी तरह से इंटरफेयर करने की कोशिश नहीं की। तो मेडल मतलब जो पर्टिकुलरली किसी भी चीज़ में जो है वो इंटरफेयर करना, तो इंडिया ने एक तरह से इंटरफेयर नहीं किया। अब जो सीनियर डेलीगेशन है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना, उन्होंने हालांकि जो चाइना है उन्होंने एक सीनियर डेलीगेशन, डेलीगेशन मतलब ग्रुप ऑफ पीपल जो है वो काठमांडू भेजा within days of prime minister K P Sharma Oli's controversial decision to dissolve parliament. अब वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं नेपाल के, उन्होंने डिसीज़न लिया था कि वो पार्लियामेंट को जो है वो डिसॉल्व कर रहे हैं। तो उनके डिसीज़न लेने के बाद चाइना ने जो है अपना डेलीगेशन वहाँ पे सेंड किया और उन्होंने कॉल किया कि एक तरह से जो इलेक्शंस हैं वो होने चाहिए। अब बीजिंग ने has sent a worrying message that it is prepared to intervene in Nepal politics. अगर बीजिंग ने ये किया है, चाइना ने अपना डेलीगेशन वहाँ पे भेजा है, तो इससे पूरा पूरा ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जो चाइना है वो इंटरवीन कर रहा है नेपाल की पॉलिटिक्स में। अब यहाँ पे जो इसमें जो चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी है उसके जो मेंबर हैं और जो इंटरनेशनल डिपार्टमेंट के जो मिनिस्टर हैं उन्होंने भी जो नेपाल है उसकी विजिट की, तो वो वहाँ के पॉलिटिकल लीडर्स से मिले और जो प्रेसिडेंट विद्या देवी भंडारी हैं और मिस्टर ओली हैं जो कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर कहलाएंगे अब, उन्होंने एक तरह से ये बोला कि जो भी पार्टीज़ में जो भी स्प्लिट हुआ है पार्टी में उसको एक तरह से रिवर्स किया जाए और मिस्टर ओली।
को उन्होंने कन्विंस किया और उनके जो राइवल हैं पुष्प कमल दहल, जो कि जिनको प्रचंड बोला जाता है, और दूसरा जो माधव नेपाल, उनसे इन्होंने बात की कि वो एक तरह से पैचअप कर लें और साथ में आ जाएं और वहाँ पे जो है वो गवर्नमेंट फॉर्म करें, जिससे कि जो पॉलिटिकल टर्मोइल है वो एक तरह से ख़त्म हो जाए। अब यहाँ पे अगर चाइना एक तरह से यहाँ पे अगर अपना इंटरफेरेंस कर रहा है तो उसका कोई ना कोई तो वहाँ पे उसको फ़ायदा होगा, कोई ना कोई गेन होगा, तभी चाइना जो है वो अपने इंटरनेशनल अफेयर के जो मिनिस्टर हैं उनको नेपाल में भेज रहा है, जो कि एक हिमालयन कंट्री है। तो उन्होंने इस चीज़ को ये बताया कि जो डिसीज़न है वो एक तरह से कॉन्स्टिट्यूशनल कोप है, because अगर उन्होंने उन्होंने बात की कि अचानक से अगर के पी शर्मा ओली डिमांड कर रहे हैं कि इलेक्शन होने चाहिए, लेकिन उन्होंने डिस्कस ही नहीं किया कि क्या अल्टरनेटिव वे में कहीं पे गवर्नमेंट जो है वो फॉर्मेशन हो सकती है, और अचानक से उन उधर के जो प्रेसिडेंट हैं भंडारी जी, उन्होंने जो है वो उसको एंड्रोस भी कर दिया। उनको कोई ना कोई जो है वो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बनाना चाहिए या कैबिनेट का रीसफल करना चाहिए, कोई ना कोई जो ऑप्शन है वो बीच का रास्ता जो है वो निकालना चाहिए। ये बात यहाँ पे जो है वो की जा रही है। अब यहाँ पे इंडिया की बात करें तो दूसरे वे में इंडिया जो है प्रैक्टिकल अप्रोच लेते हुए इंडिया ने इंडिया रिस्टेंड और हिस्टोरिकल अंडरस्टैंडिंग जो मेन प्लेयर्स हैं नेपा, नेपाली पॉलिटिक्स में और उनका जो पॉलिटिकल ओरिएंटेशन है उसके बेसिस पे इंडिया ने जो है वो इंटरफेयर नहीं किया। अब इंडिया में जो नेपाल है वहाँ पे 2015 के बाद से नेपाल ने जब अपना न्यू कॉन्स्टिट्यूशन 2015 में अडॉप्ट किया था तो जो मिस्टर डहल हैं वो कोएलिशन गवर्नमेंट से जो है वो वॉकआउट कर गए थे और जो ओली हैं 2016 में वॉकआउट कर गए थे। लेकिन इसके बाद जो 2020 के आसपास जो गवर्नमेंट फॉर्म हुई थी उसमें दोनों जो पार्टीज़ हैं, दोनों जो पर्सन हैं, दहल और ओली, उन्होंने एक तरह से जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ किया था। बट उसके बाद जो उनका जो एक्शन हुआ जिसकी वजह से उन्होंने जो है वो वहाँ के पार्लियामेंट को एक तरह से डिज़ोल्व कर दिया। अब दूसरा यहाँ पे जो ये आर्टिकल है वो बात करता है कि जो भी डिबेट पर्टिकुलरली अभी चल रही है थ्री एग्रीकल्चरल जो लेजिस्लेशन है, फार्म लॉज हैं या मिनिमम सपोर्ट प्राइस के ऊपर जो आ, अभी बात चल रही है, उसमें जो है एक पर्सन, कुछ पर्सन ये बोलते हैं कि जो भी मिनिमम सपोर्ट प्राइस है वो एक तरह से जो टैक्स पेयर का मनी है वो सब्सिडीज़ को प्रोवाइड करने में चला जाता है फार्मिंग कम्युनिटी के लिए। बट यहाँ पे अगर एक तरह का ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो दो दूसरे क्वेश्चन भी पूछने चाहिए कि क्यों गवर्नमेंट ने एक तरह से जो फार्मर्स हैं उनको सब्सिडीज़ प्रोवाइड की, और दूसरा कितना ज़्यादा इंडिया जो है वो सब्सिडीज़ के ऊपर मनी खर्च करता है in comparison to other countries. अब यहाँ पे बात की जाए कि 1951 में इंडिया का जो है वो 45% परसेंटेज जो जीडीपी का हिस्सा है वो एग्रीकल्चर से आता था। साथ में 70% जो लोग हैं जिनको काम मिलता था वो एग्रीकल्चर से मिलता था। लेकिन सेवन डिकेड्स लेटर जो जीडीपी में फार्मिंग का शेयर है वो 16% है, लेकिन 50% लोगों को जो है वो एग्रीकल्चर से एक तरह से काम मिलता है। अब यहाँ पे जीडीपी में तो हिस्सा एग्रीकल्चर का जो है वो कम हो गया, बट देखा जाए तो अभी भी बहुत लोगों को जो है वो agriculture more than half person जो एम्प्लॉयड हैं वो एग्रीकल्चर में हैं। तो गवर्नमेंट को इस ओर ध्यान देना चाहिए। अब देखा जाए तो एग्रीकल्चर का जो शेयर है जीडीपी में वो कम हो गया और दूसरे जो शेयर हैं सर्विस सेक्टर का जो शेयर है वो बढ़ गया। तो एग्रीकल्चर के लिए जो कंडीशंस हैं वो थोड़ी स्ट्रिंजेंट हैं, जिनको थोड़ा सा गवर्नमेंट को और इजी बनाना चाहिए, जिससे कि जो फार्मर्स हैं उन उनको कुछ हेल्प मिल सके और वो आगे जो हैं वो बढ़ सके। अब जो बात की जा रही है कि जो फार्मर्स इनकम है उनका एक तरह से इरोज़न हो रहा है, because जो इनएफिशिएंसीज़ हैं एग्रीकल्चर में जो इन्वेस्टमेंट है उसकी कमी है, और टोटल इन्वेस्टमेंट जो भी कंट्री में होता है उसमें एग्रीकल्चर में पर्टिकुलरली बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट होता है। 18 परसेंट टू थाउजेंड नाइनटीन फिफ्टी में एक तरह से इन्वेस्टमेंट था, वो कम होके 1980 में 11% हो गया। अब वो जो है वो टू थाउजेंड एटीन नाइनटीन में वो ऑन एन एवरेज 7.6% ही है। तो इंडिया ने एक तरह से इस चीज़ को इग्नोर किया है और एग्रीकल्चर की जो स्टेट है, जो कंडीशन है वो एक तरह से डिसमल है, काफ़ी ठीक कंडीशन एग्रीकल्चर की नहीं है। अब यील्ड के बेसिस पे देखा जाए तो इंडिया का जो नंबर है वो forty five and fifty nine आता है वीट और पैडी दोनों में। तो अगर पंजाब और हरियाणा को हटा दिया जाए तो और भी कम जो है इंडिया में जो है वो यील्ड रहेगी। और दूसरा जो है बात की जाए कि फार्म फार्मर्स का जो बिगेस्ट एडवर्सरी है वो उनको जो है उनके प्रोड्यूस के लिए जो प्राइजेज़ हैं वो नहीं दी जाती हैं।
और जो भी मार्केटिंग सिस्टम है वो डोमिनेट किया जाता है। एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी वो सही से वर्क नहीं कर रही है। स्मॉल फार्मर्स के इंटरेस्ट में उस वो अपना काम जो है वो नहीं कर रही है। और गवर्नमेंट ने जो एक तरह से वो इंट्रोड्यूस किया है कि एक जो लार्ज मिडलमैन है, बड़े जो बड़ी कंपनीज़ हैं, कॉरपोरेट्स हैं, उनको एक तरह से ओपन कर दिया है सेक्टर में एंटर होने के लिए, तो जिससे कि इंटरेस्ट है जो स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स के, वो आगे आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा हार्म होने वाले हैं। अब बात की जाए जो एग्रीकल्चरल पॉलिसीज़ हैं उसको जो है वो अलग से डिसीज़न लेके जो है रिजॉल्व नहीं किया जा सकता। उसके लिए गवर्नमेंट को पूरी तरह से एग्रीकल्चरल से रिलेटेड जो है वो पॉलिसीज़ फॉर्म करनी चाहिए। जैसे कि यूएसए में सिर्फ टू परसेंट लोग ही एग्रीकल्चर को जो है वो कैरी आउट करते हैं, जिसमें कि सिर्फ ट्वेंटी टू लाख पर्सन ही यूएसए में एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट हैं। लेकिन फिर भी यूएसए जो है वो एग्रीकल्चर की बारे में जो है वो पॉलिसी लेके आता है। और दूसरा यूरोपियन यूनियन जो है वो भी अपनी जो है कॉमन एग्रीकल्चरल पॉलिसी 1962 में लेके आई थी, लेकिन इंडिया में इस तरह का कोई भी जो है वो सिस्टम नहीं है। अब दूसरे दूसरी तरफ बात की जाए सब्सिडीज़ की, तो इंडिया में जो फार्मर्स हैं वो इकोनॉमिकली वीक हैं। तो इंडिया ने 2018-19 में 56 बिलियन डॉलर की जो है वो सब्सिडी प्रोवाइड की थी। अब इंडिया का जो लार्जेस्ट कंपोनेंट है 24.2 बिलियन और 43, वो लो इनकम और रिसोर्स पुअर फार्मर्स को जो है वो सब्सिडी प्रोवाइड करने में चला गया। अब यहाँ पे बात की जाए, इंडिया ने नोटिफाइड किया है जो डब्ल्यूटीओ है उसमें कि 99.43 परसेंट जो फार्मर्स हैं वो लो इनकम है या रिसोर्स पुअर हैं। अब एग्रीकल्चर जो सेंसस हुई थी 2015-16 में, अब जो फार्मर्स हैं जिनकी होल्डिंग 10 हेक्टेयर से कम है, गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग ज़्यादातर जो फार्मर्स हैं वो इसी के अंडर आते हैं, रिसोर्स पुअर हैं, वीक हैं। लेकिन बात की जाए दूसरी तरफ दूसरी कंट्रीज़ की, जैसे यूएस है या मेंबर्स ऑफ यूरोपियन यूनियन है, यूएसए ने 131 बिलियन जो है वो सब्सिडी प्रोवाइड की और ईयू ने 93 बिलियन जो है वो सब्सिडी प्रोवाइड की 2017-18 में। तो इंडिया की जो सब्सिडीज़ हैं वो काफ़ी कम हैं। दूसरी तरफ बात की जाए कि इंडिया में जो सब्सिडीज़ हैं वो सिर्फ 12.4 परसेंट है एग्रीकल्चर के वैल्यू एडिशन में, लेकिन यूएस और ईयू में वही चीज़ जो है वो 90.8 से लेके 45.3 परसेंट तक जो है इतना ज़्यादा जो है वो प्रोवाइड किया जा रहा है। अब ये जो आर्टिकल है इसमें बात की गई है कि 2020 में किस तरह की कौन-कौन सी जो है वो प्रॉब्लम्स आई हैं, जैसे आर्मेनिया अज़रबैजान का जो है वो वॉर हो गया या सिविल वॉर कुछ कंट्रीज़ में जो है वो चल रहे थे, तो इनके ऊपर जो है वो इस आर्टिकल में बात की गई है। नेक्स्ट ये आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो सिक्स पैसेंजर्स हैं जो यूके से ट्रैवल कर रहे थे इंडिया में, उनको उनके ऊपर कोविड नाइन्टीन का जो न्यू स्ट्रेन है वो देखा गया, जिसको जो है वो आरटीपीसीआर जो मशीन है उससे चेक किया गया और जीनोम sequencing इंडिया की जो टेन लैब है वहाँ पे की जा रही है। तो उसमें ये इंडिया के पास ये कैपेसिटी काफ़ी कम है कि वो जल्दी से जो है वो जीनोम sequencing आने वाले जो वायरस का न्यू स्ट्रेन है उसकी कर सके और इंडिया में जो है वो इस तरह की जो कैपेसिटी काफ़ी कम है। इंडिया ने जो है वो सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड जो जीनोम्स हैं उनको ही बस उनकी बस sequencing की है अभी तक और इंडिया में जो है टेन पॉइंट टू मिलियन जो केसेस हैं वो आ, जो हैं शो किए गए, लेकिन इतनी कम जीनोम sequencing की, इसी वजह से इंडिया को काफ़ी पहले पता चल जाना चाहिए था ये न्यू स्ट्रेन का, अगर इंडिया जो है वो अपनी कैपेसिटी जीनोम sequencing की बढ़ा लेता। लेकिन इंडिया इस एक तरह से यहाँ पे जो है वो लैक करता है और इंडिया को इस कैपेसिटी को जो है वो काफ़ी हद तक इंक्रीज़ कर लेना चाहिए, जिससे कि जो न्यू न्यू वेरिएंट हैं वायरस के उनके बारे में जो है वो पता चल सके। Thank you very much.